जब किसी स्वास्थ्यकर्मी अथवा नागरिक को COVID 19 के रोगी अथवा संदिग्ध को AMBULANCE द्वारा कोविड चिकित्सालय में स्थानांतरित करना होता है तो उसको 108 AMBULANCE पर फ़ोन मिलाना है, 102 पर नहीं। फ़ोन मिलाने पर कॉल सेंटर द्वारा रोगी के संबंध में कुछ जानकारी पूछी जाएगी, जैसे रोगी को खांसी तो नहीं है, बुखार तो नहीं है, गले में खराश तो नहीं है अथवा सांस नहीं फूल रही है। इसके अतिरिक्त ये भी पूछा जाएगा कि रोगी पिछले 14 दिनों में किसी विदेश यात्रा पर तो नहीं गया है अथवा किसी कोविड रोगी के संपर्क में तो नहीं आया है या किसी स्वास्थ्यकर्मी द्वारा क्वारंटीन तो नहीं किया गया है। जानकारी प्राप्त होने के पश्चात कॉल सेंटर द्वारा निर्धारित AMBULANCE रोगी के पास भेजी जाएगी। यह AMBULANCE आवश्यकता अनुसार BLS अर्थात बेसिक लाइफ सपोर्ट AMBULANCE हो सकती है अथवा ALS अर्थात एडवांस लाइफ सपोर्ट AMBULANCE हो सकती है। ALS ambulance में वेंटिलेटर की सुविधा होती है। यहाँ पर यह ध्यान देना आवश्यक है कि AMBULANCE का ड्राइवर एवं AMBULANCE में आने वाला इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन दोनों को प्रशिक्षण प्राप्त हो चुका हो और दोनों ने ही निर्धारित पीपीई किट पहन रखी हो। इमरजेंसी टेक्नीशियन रोगी का मूल्यांकन करेगा और यदि रोगी स्वयं AMBULANCE में बैठ सकता है तो वह स्वयं बैठेगा अथवा उसे यदि कोई मदद की आवश्यकता है तो मदद के द्वारा उसको AMBULANCE में बैठाया अथवा लिटाया जाएगा। रोगी के साथ केवल एक तीमारदार को रहने की ही इजाज़त होती है। रोगी एवं तीमारदार दोनों ही तीन परतों वाला अर्थात ट्रिपल लेयर सर्जिकल मास्क पहनेंगे। AMBULANCE में उपस्थित टेक्नीशियन यह पहले से ही सुनिश्चित करेगा कि AMBULANCE में समस्त उपकरण क्रियाशील हैं एवं उसमें पर्याप्त मात्रा में ट्रिपल लेयर मास्क उपलब्ध हैं। अब AMBULANCE कर्मी निर्धारित चिकित्सालय से संपर्क करेगा और यह देखेगा कि वहां पर बेड उपलब्ध हैं अथवा नहीं। चिकित्सालय को रोगी के बारे में वो संपूर्ण जानकारी भी देगा। AMBULANCE से यात्रा के दौरान स्वास्थ्यकर्मी मरीज की पल्स, ब्लड प्रेशर और ऑक्सीजन की सांद्रता को देखेगा। पल्स ऑक्सीमीटर द्वारा मरीज की ऑक्सीजन कंसंट्रेशन देखी जाती है और यह भी सुनिश्चित किया जाता है कि यह 90% से ऊपर हो। आवश्यकता पड़ने पर रोगी को 5 लीटर प्रति मिनट की दर से ऑक्सीजन दी जा सकती है। निर्धारित चिकित्सालय में पहुंचने पर रोगी को सुरक्षित तरीके से उस चिकित्सालय में स्थानांतरित किया जाएगा। यह जानना भी आवश्यक है कि जिस चिकित्सालय में रोगी को स्थानांतरित किया जा रहा है, वहां पर भी स्वास्थ्यकर्मी पीपीई किट पहनकर उपस्थित रहें। स्थानांतरित करने के साथ-साथ रोगी की समस्त जानकारी भी वहां के स्वास्थ्य कर्मियों को प्रदान की जाएगी। रोगी को स्थानांतरित करने के बाद एंबुलेंस कर्मी अपनी पीपीई किट को उतारेंगे और निर्धारित विधि से उसका निस्तारण करेंगे। पीपीई किट का निस्तारण करने के बाद अपने हाथों को साबुन पानी एवं सैनिटाइजर से साफ करेंगे। यदि रोगी को एक चिकित्सालय से दूसरे चिकित्सालय में भेजना है तो इस चिकित्सालय का कैजुअल्टी मेडिकल ऑफिसर संदर्भित करने वाले चिकित्सालय से संपर्क करेगा और वहां पर बेड की उपलब्धता को देखकर रोगी को पूर्व की बताई हुई विधि द्वारा स्थानांतरित करेगा। कोरोना ड्यूटी करते समय एंबुलेंस कर्मी सरकार द्वारा निर्धारित क्वारंटीन स्थल पर ही रहते हैं। यहाँ यह ध्यान देना आवश्यक है कि कॉल सेंटर, एंबुलेंस कर्मी एवं संबंधित चिकित्सालय में परस्पर संवाद होते रहना चाहिए।